योट सब गाइस कैसे हैं आप सभी लोग वेलकम बाक तो अनदर अमेजिंग वीडियो काइस आज जो डिश हम ट्राइ करने वाले हैं वो है मुंबई की लोकल डिश और काफी फेमस है वो मुंबई में क्या है वो डिश कहां से मगाई है सब आपको वीडियो में बताऊंगा ब है तो गाई चो डिश हमने आज मगाई है इसका नाम है वडा पाव यह हमने मगाई है विकास कुरी से और जो रेस्टरौंट ए उसका नाम है मुंबई का नंवर वन वडा पाव इंक बार में चेक खें लेता हूं अब हमने सही पढ़ा है तो हां मुंबई गिंग नंबर वन तो देखते हैं कि हमने कौन-कौन से वड़े पाव मंगाए हैं और एक हैसमें चीज वड़ा पाव और दो मंगाए हैं हमने मक्षन वड़ा पाव तो एक बार खोलते हैं इसको और देखते हैं कैसे हैं डिश्ट तो बाइस वड़ा पाव आजबाय है हमारे पास देखते हैं कौन-कौन सा वड़ा पाव मिला है इन्होंने लेबल में किया है कि कौन सा चीज है या कौन सा मक्कन है पते हैं पूर की दिखाता हो आपको में यह लग से मिला है हमें और दो अलक से मिले हैं पाड़ा यह है अमारा वड़ा-पाव ओ यह चीज वड़ा-पाव चीजज आपको दिख रहीगा इस उपर और साथ में है टिक्की जो की बढ़ती नी है इसमें और फूड़ी ग्रीन चटनी नी दिख रही है मुझे आलाकि इन्होंने चट्नी अलग से भी दिये हैं तो यह चट्नी एक बार पूर कर लेते हैं यह है हमारी शायद मिन्ट केचप और इसके साथ इन्होंने हमें दी है रेड वाली केचप तो इसको में मिक्स कर लेते हैं ताकि थोड़ा सा अच्छा फ्लेवर आए और भाई साथ में है हमारे यह आई थिंक सैलड है लेट मी चेक यह मुझे मिर्ची जैसा फ्लेवर आ रहे हैं तो यह है जी हमारी कुछ मिर्ची टाइप का फ्लेवर है इसके इंदर आप देखते हैं मिर्ची है ग्रीन चिलीज वाली मिर्ची है और यह शायद कुछ आप जो कॉमेंट से बताइए कि इस क्या मैं आम नौट शॉर कि यह क्या है वड़ा पाव लुक्स अमेजिंग हमारे मखन वड़ा पाव का साइज कि अगर मैं बात करूं तो मुझे छोटा लग रहा है साइज बर देन नौट शॉर पहली बार ट्राई कर रहा हूं मैं इसलिए मखन वड़ा पाव हमारा यह है नौमल इसके अंदर हमें वही चटनी वाला कॉंसेट है और इसका जो शायद टिक्की है यह शायद दाल से बना है इसको भी एक बार खोल की चेक करते हैं लगा कें दो अदुल है ह्या जी उसमें है आलू दिख रहा है और मुझे दिख रहे हैं इसमें डीन चलीज और का म्भिनेशन ठीक है तो यह हमने एक और हमने जो मगाये हैं वह बेसिकली दो मखन वड़ा को मगाये हैं और एक हमारा चीज बहने वाला है चीज वाला में ट्राइए नहीं करूगा नॉर्मल वाले ट्राइए करता हूं और आपको बताता हूं उसका टेस्ट विपर इसके साथ लगा लेते हैं बन और टिक्की वाला कॉंसेट है यह बट काफी रिफ्रेशिंग टेस्ट है थोड़ा अलग टेस्ट है और जो मखन में इन्होंने रोस किया है इसको टिक्की को शायद उसका फ्लेवर ही बड़ा अच्छा आ रहा है तो अधिंग मुंबई वाले लोग भात खाते हैं जैसे हमारे चोले विटो ने उनकी हाँ पर वड़ा पाऊ है वड़ा पाऊ है और अच्छा टेस्ट है बहुत बाकी अंदरी फिलिंग में आपको दिखाई चुका हूं अगर आपको वड़ा पाऊ ट्राई करना है और अगर आप विकार सब्सक्राइब कर देना चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब कर देना मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में के और देश के साथ या किसी और रेस्ट्राइब या घर पर तब तर के आदियो जमीग हो कर दो